हेलो गाइस, स्वागत है आपका Citizen Z चैनल पर। और आज आप देखने वाले हो 2015 में आई underrated thriller film road games का ब्रेकडाउन, जिसके राइटर डायरेक्टर हैं एबनर पेस्टल। ये मूवी यूके और फ्रांस का कोलैबोरेशन है। अभी कुछ भी स्पॉइल नहीं करूंगा, बस इतना बोलूंगा कि एंड तक देखना तभी बात बनेगी। और मैं हाईली रिकमेंड करता हूं कि आप ये मूवी जरूर देखो, लेकिन इस वीडियो के बाद। पहली बार ऐसा बोल रहा हूँ क्योंकि मूवी कुछ ऐसी है, ये भी एक नया एक्सपीरियंस होगा। और आखिर में मूवी से रिलेटेड कुछ इंटरेस्टिंग Facts भी मैं बताने वाला हूं। तो चलिए अब ज़्यादा देर ना करते हुए जल्दी से स्टोरी स्टार्ट करते हैं। मूवी के स्टार्ट में हम देखते हैं कि एक आदमी ने अपनी गाड़ी में से एक लाश निकाली, फिर आरी से उसके टुकड़े करके उसे जंगल में दबाकर वो चलता बना। इसके बाद हम आ जाते हैं एक कंट्री साइड रोड पर, जहां जैक नाम का लड़का काफी देर से लिफ्ट मांग रहा है, लेकिन एक भी कार अभी तक नहीं रुकी। इसका रीजन हमें जल्दी पता चल जाता है क्योंकि जिस बोर्ड के पास जैक खड़ा है उस पर लिखा है कि किसी हिच हाइकर को गाड़ी में मत बैठाना, और ये उसी बोर्ड के सामने खड़ा होकर लिफ्ट मांग रहा है क्योंकि इसे फ्रेंच पढ़नी नहीं आती। ये इंग्लैंड से फ्रांस घूमने फिरने आया था, अब हिच हाइकिंग करके वापस जाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन दुर्भाग्य से अभी ये उस एरिया में खड़ा है जहां पर एक रोड किलर का आतंक जारी है, यानी कोई भी इसे लिफ्ट नहीं देने वाला, सबको अपनी जान प्यारी है। इसे पैदल ही आगे खिसकते रहना होगा और इसकी खुद की जान को भी खतरा है, इस बात का इसे हल्का सा भी अंदाजा नहीं है। ये तो अपने मजे में आगे बढ़ रहा है। ऐसे धीरे धीरे जितना हो सके आगे बढ़ता जा रहा था, तभी अचानक एक कार उसके सामने आकर रुक गई, जिसमें एक लड़का लड़की आपस में लड़ रहे थे। वो लड़का लड़की पे हाथ उठाने वाला था, लेकिन उससे पहले जैक ने उसे बाहर खींच लिया। तब वो लड़का लड़की को वहीं पर छोड़कर अकेला ही वहां से निकल गया और लड़की बस उसे गाली देती रह गई। लड़की फ्रेंच बोल रही थी तो जैक ने अपनी टूटी फूटी फ्रेंच में उसे बताया कि मुझे फ्रेंच नहीं आती, पर लड़की को ठीक ठाक इंग्लिश आती थी, इसलिए काम बन गया। लड़की ने बताया कि मेरा नाम वेरोनिक है, मैंने उस लड़के से लिफ्ट मांगी थी, अचानक वो मेरे साथ मिसबिहेव करने लग गया, बस इसी वजह से झगड़ा हो गया, फिर तुमने आकर मुझे बचा लिया। जैक उसे बता देता है कि मैं वापस इंग्लैंड जा रहा हूँ। तब वो कहती है कि मेरा तो कोई घर ही नहीं है, मैं बस ट्रैवल करती रहती हूँ, जहाँ रास्ता ले जाएगा वहीं चली जाऊंगी। कुछ इस तरह दोनों की आपस में दोस्ती हो गई और दोनों को साथ मिल गया। अजीब बात यह है कि वेरोनिक के हाथ पर चोट लगी हुई थी और जैक के हाथ पर भी। हमें कंफ्यूज किया जा रहा है। खैर वो लिफ्ट मांगना शुरू करते हैं, लेकिन गाड़ियां रुकने का नाम ही नहीं ले रही थी, जिससे जैक पूरा फ्रस्ट्रेट हो चुका था। आखिर ये कैसे लोग हैं जो किसी की मदद नहीं कर रहे। तो वेरोनिक उसे बताती है कि यहाँ के लोग डरे हुए हैं क्योंकि एक सीरियल किलर खुला घूम रहा है, आए दिन रोड पर कत्ल करता है, फिर भी अब तक पकड़ा नहीं गया, इसलिए लोग अपनी सेफ्टी का ख्याल खुद रख रहे हैं, रोड पर गाड़ी ना रोक कर। हमारी जान को भी खतरा है, इसलिए हमें एक साथ रहना होगा, साथ रहेंगे तो ज्यादा सेफ रहेंगे। जैक भी राजी था, वो कौन सा मना कर रहा था।
जल्दी रात हो गई तो दोनों रोड के पास में ही आग जलाकर बैठ गए। वेरोनिक जैक को नोट बनाकर देती है ताकि उसकी फ्रेंच में थोड़ा सुधार आए। पर सबसे मेन सवाल उसने अब जाकर पूछा कि तुम्हारे पास बैग क्यों नहीं है, इतनी दूर ट्रैवल करने बिना बैग के आ गए। जैक कहता है कि मेरा सारा सामान स्टेशन से चोरी हो गया था, बस पासपोर्ट बचा है क्योंकि किस्मत से ये मेरी जेब में था। उसका पासपोर्ट देखकर वेरोनिक कहती है कि मैं तुमसे एक हफ्ता बड़ी हूँ, यानी एक हफ्ते पहले पैदा हुई थी। इतनी बातें चली रही थी तो जैक ने यह भी पूछ डाला कि तुम्हें मुझसे डर नहीं लगता क्या, तुम्हें कैसे पता कि मैं किलर नहीं हूँ? तो वेरोनिक कहती है कि तुम किलर हो ही नहीं सकते, तुम तो अच्छे इंसान हो, मैं फील कर पा रही हूँ। किलर के हाथों मरने से पहले सबको ऐसा ही लगता है। खैर कुछ देर बाद दोनों सो गए। फिर सुबह जब जैक की आंख खुली तो उसने देखा कि वेरोनिक आसपास नहीं थी। उसे लगा कि शायद चली गई, लेकिन वो तो पास के तालाब में नहा रही थी। जैक ने उसे ज्वाइन किया और फिर दो चार बातें और हुई। जैक ने बताया कि जिस दिन स्टेशन से मेरा लगेज चोरी हुआ था वो मेरी लाइफ का सबसे बेकार दिन था, क्योंकि उसी दिन मैंने अपनी गर्लफ्रेंड को अपने बेस्ट फ्रेंड के साथ चीट करते हुए पकड़ा था। बस उसी दिन से मैं अकेला भटक रहा हूँ। वेरोनिक ने उसे तसल्ली दी कि तू मजे कर, उसे भूल जा। खास बात यह है कि जैक वेरोनिक के सामने शर्मा रहा है, लेकिन वो बिल्कुल भी नहीं शर्मा रही, मानो जैक को कब से जानती हो। खैर नहाने के बाद दोनों फिर से रोड पर चले गए और इस बार एक कार उनके लिए रुक गई। उसमें था ग्रेजर नाम का आदमी। कार की नंबर प्लेट देखकर जैक उससे पूछता है क्या तुम इंग्लैंड जा रहे हो? तो ग्रेजर कहता है कि नहीं, ये कार तो मेरी वाइफ की है, वो इंग्लैंड से है, मैं तो बस आगे तक जा रहा हूँ, बैठ जाओ तुम्हें भी छोड़ दूंगा। और जैक के लिए तो इतना ही बहुत था, इतने टाइम से भटक रहा था, अब फाइनली कोई सवारी मिली। वो पूरा खुश हो चुका था, लेकिन वेरोनिक अब भी सीरियस थी। उसे ग्रेजर थोड़ा गड़बड़ लग रहा था, इसलिए वो दूर ही खड़ी थी। कार में बैठने के लिए वो तैयार नहीं थी, पर जब जैक ने मनाया तो आखिर में वो मान गई। दोनों कार में बैठे और ग्रिजर्ड उन्हें लेकर चल दिया। बैठते ही जैक ने बिना पूछे रेडियो ऑन कर दिया, जो कि ग्रिजर्ड को पसंद नहीं आया। उसने एकदम से बंद कर दिया, फिर मुस्कुराने लगा, बोला कि मुझे इंजन की आवाज पसंद है। अब तिरछी नजर से वो पीछे वेरोनिक को भी देखे जा रहा था, जिस चक्कर में रोड पार कर रहे एक रैबिट को उसने कुचल डाला। जैक का कहना था कि इसे साइड में दबा देते हैं, पर ग्रिजर्ड ने उसे पैक करके कार में रख लिया कि ये खाने के काम आएगा, फ्री का मीट है। यहाँ लगे हाथ उसने वेरोनिक से भी पूछ लिया कि तुम भी इंग्लैंड जा रही हो क्या, पर वेरोनिक ने उसे सीधा जवाब नहीं दिया। ग्रिजर्ड कहता है कि तुम दोनों थक चुके हो, मौसम भी बिगड़ने वाला है, रात में रोड सेफ भी नहीं है, तो एक काम करो, आज रात मेरे घर रुक जाओ, मेरी वाइफ तुम्हें देख के काफी खुश होगी। जैक बोला कि मुझे अपने पेरेंट्स के पास जाना है, वरना वो गुस्सा होंगे। ये सुनकर ग्रिजर्ड वेरोनिक से पूछता है कि तुम्हारे पेरेंट्स कहाँ पर रहते हैं, तो वेरोनिक बताती है कि वो तो सालों पहले मर चुके। ग्रिजर्ड उन्हें बड़े प्यार से ऑफर देता है कि आज रात मेरे घर रुको, खाओ पियो, आराम करो, फिर सुबह होते ही तुम्हें जहां भी जाना है मैं खुद लेकर जाऊंगा।
फेरिस तक ही तो जाना है। फेरिस तो वैसे भी नहीं चल रही अभी, हड़ताल है उनकी, तो भटकने से अच्छा है कि तुम रिलैक्स करो। वेरोनिक इसके भी खिलाफ थी, लेकिन जैक ने यह ऑफर ले लिया। अब घर के पास ही रास्ते में ग्रिजर्ड ने अचानक से कार रोक दी क्योंकि वहां पर उसका शवल रखा हुआ था, रख के भूल गया होगा। शवल उठाकर वो घर तक पहुंचे जो काफी बड़ा और पुराना था। यहाँ पर हम ग्रिजर्ड की वाइफ मैरी को देख पाए जो मेहमानों को देखकर जरा भी खुश नहीं थी, उल्टा वो परेशान और गुस्से में नजर आ रही थी। मेन बात यह है कि ग्रिजर्ड ने उन दोनों को अलग अलग रूम दिए और वो कुछ बोल भी नहीं पाए क्योंकि उन्होंने सोचा कि शायद ये थोड़े ओल्ड फैशन है। फिर एक अजीब बात यह हुई कि जैक को उसका कमरा दिखाने ले गई मैरी और वेरोनिक को लेकर गया ग्रिजर्ड। जैक मैरी से बोलता है कि आप भी इंग्लैंड से हैं और मैं भी। तब मैरी उसे बताती है कि मैं तो अमेरिकन हूँ, थोड़े टाइम इंग्लैंड में रही थी, उसके बाद से यहाँ पर हूँ, मेरे हस्बैंड थोड़े भुलक्कड़ हैं। अब जैक ने उससे दो तीन अच्छी बातें की तो वो सारा सख्त रूप हटाकर सीधा उसके गले लग गई, जैसे पता नहीं उसे किस बात की चिंता है। देखने से वो रूम ऐसा लग रहा था जैसे किसी बच्चे का हो और वहां पर एक फोटो रखी थी जिसे उठाकर मैरी अपने साथ ले गई। मैरी के जाते ही जैक बेड पर लेट गया और लेटते ही चित हो गया। उसकी आंख सीधा रात को खुली। रूम के अंदर उसे एक डब्बा दिखाई दिया जिसके अंदर कई सारी फोटोज थी। ग्रिजर्ड और मैरी की तो थी ही, लेकिन साथ में बच्चों की भी थी। फिर जैक बाथरूम में नहाने गया तो उसने देखा कि मैरी की तो दवाइयां चल रही हैं। कुछ देर बाद वहां पर वेरोनिक भी आ गई और वो अब भी यही बोल रही थी कि यहाँ से निकल चलते हैं, मुझे ये कपल कुछ ठीक नहीं लग रहा। पर जैक का कहना था कि वो दोनों बुरे नहीं हैं, सिर्फ अकेले हैं। वो फिर भी उनकी बुराई करे जा रही थी और ये सारी बुराई ग्रिजर्ड भी बाहर से कान लगाकर सुन रहा था। कुछ देर बाद वो अंदर भी आ गया उन्हें डिनर के लिए इनवाइट करने और इस बहाने वेरोनिक की तरफ भी नजर मार ही रहा था। फिर जब चारों डिनर करने बैठे तब जाकर जैक ने बताया कि मैं तो वेजिटेरियन हूँ। ये सुनकर ग्रिजर्ड फ्रेंच में उसका मजाक बनाने लगा जो ना तो वेरोनिक को पसंद आया ना ही मैरी को। मैरी ने उसे चुप रहने को बोला तो वो भी थोड़ा भड़क गया। पति पत्नी के बीच झगड़ा होने लगा, इसलिए जैक ने नई बात शुरू कर दी। वहां से बात पहुंच गई रोड वाले सीरियल किलर पर और जैसे ही किलर का जिक्र हुआ मैरी एकदम से अपसेट हो गई। पिछले हफ्ते यहीं पास में एक जवान लड़के की बॉडी मिली थी, इसलिए वो भी कई टुकड़ों में। मैरी बोल रही थी कि इस बारे में बात मत करो, पर ग्रिजर्ड और जैक फिर भी लगे पड़े थे, इसलिए गुस्से में पूरी वाइन की बोतल फोड़कर वो चली गई। उसके पीछे ग्रिजर्ड भी चला गया। फिर वेरोनिक भी बाहर चली गई तो जैक भी उसके पीछे गया और जैसे ही वो बाहर निकला हम देख पाए कि मैरी बाहर झांक रही है। जैक वेरोनिक के पास जाता है तो फिर से उनकी बातें शुरू हो जाती हैं। इस बार जैक बताता है कि जब मैं छोटा था तब मेरी मॉम के बॉयफ्रेंड ने मुझे रॉड से मारा था, इसलिए मेरी पीठ पर निशान है। ये सुनकर वेरोनिक कहती है कि मेरे डैड ने मुझे कभी नहीं मारा। वो बताती है कि जब मैं छोटी थी तब अपने छोटे भाई के साथ खेतों में लुका छुपी खेला करती थी और ऐसे एक दिन खेलते हुए हम दोनों थोड़ा आगे चले गए और उसी दिन मेरा भाई एक ट्रैक्टर के नीचे कुचलकर मारा गया। बस तब से आज तक जब भी मैं अपने भाई के बारे में सोचती हूँ तो मुझे बस खून नजर आता है। किसी बच्चे के सामने उसके भाई बहन की ऐसे मौत हो जाए तो वो इमेज हमेशा के लिए साथ रह जाती है। वेरोनिक की माँ ने हमेशा यही सोचा कि इसका भाई इसी की गलती की वजह से मरा, यही बात इसे खाती है। और वेरोनिक ने जैक को इतना कुछ बता दिया लेकिन समझ उसे कुछ भी नहीं आया क्योंकि फ्रेंच में बताया। बस सुनकर इतना पता चल गया कि वो खुश नहीं है। तो जैक ने उसे बोला कि तुम मेरे साथ इंग्लैंड चलो और वो भी राजी हो गई।
बस फिर दोनों ने बात को सील कर दिया। इतने में बारिश आने लगी, इसलिए दोनों जल्दी से अंदर चले गए। वेरोनिक तो सोने चली गई, लेकिन जैक देखता है कि मैरी एकदम सुन खड़ी थी, क्योंकि टूटी हुई बॉटल को फेंकते वक्त उसकी उंगली में कांच लग गया। जैक ने उसकी उंगली को साफ किया। फिर दोनों के बीच बातें होने लगी, जिसके चलते दोनों को ज्यादा ही पास आ रहे थे कि तभी ग्रिजर्ड वहां से गुजरा तो मैरी चुपचाप चली गई और जाते ही दोनों के बीच फिर से झगड़ा होने लगा। ग्रिजर्ड बोल रहा था कि अब तक सब कुछ सही चल रहा था, पर तू सब कुछ बिगाड़ देगी, और मैरी बोल रही थी कि तुम ऐसा क्यों कर रहे हो, अब ये और मुझसे नहीं होगा। कुछ देर बाद ग्रिजर्ड अकेला बैठकर टीवी देखने लगा, जिसमें बताया जा रहा था कि फेरिस की हड़ताल और आगे बढ़ चुकी है, यानी उसने सच बोला था। जैक भी उसके पास जाकर बैठ गया तो उसने जैक को बोला कि अब तो तुम्हें कल भी यहीं पर रुकना पड़ेगा हड़ताल की वजह से। पर जैक को पता था कि वेरोनिक नहीं मानेगी, हड़ताल हो या ना हो यहाँ से तो निकलना ही है सुबह होते ही। और मौका सही था, इसलिए जैक ने भी पूछ लिया कि तुम्हारे बच्चे कहाँ पर हैं। तो ग्रिजर्ड बोलता है कि हमारा कोई बच्चा नहीं है, जबकि बच्चों की फोटोज जैक ने देखी है। वो बताता है कि मेरी वाइफ आर्टिस्ट है, पेंटिंग करती है, पुतले बनाती है और मैं म्यूजिक बनाता हूँ, बस यही लाइफ है, कुछ चीजें आपको मिलती है तो कुछ नहीं मिलती। ये सुनकर जैक पियानो के पास गया तो उसने देखा कि पियानो तो धूल से ढका हुआ था। इसके बाद वो सीधा सोने चला गया और तभी मैरी चुपके से उसके पास आकर बोलती है कि दरवाजे को लॉक करके रखना, तो उसने भी ऐसा ही किया। और इसके बावजूद भी रात में दरवाजा खुला और अंदर आई वेरोनिक। फिर जो कार्यक्रम होना था वही हुआ। उधर मैरी को नींद नहीं आ रही थी, इसलिए वो ऊपर अपने पेंटिंग वाले रूम में चली गई। इसी बीच ग्रिजर्ड एक बॉडी को ठिकाने लगाने पहुंच गया उसी कार में जिसे हमने स्टार्टिंग में देखा था। ये कार इसकी अपनी है और जो ये दिन में ड्राइव कर रहा था वो मैरी की। अब तो सब कुछ साफ हो ही चुका है किलर कौन है। बॉडी को दफनाकर जब वो वापस आया तो कार को छुपाकर साइड में लगा रहा था। बस तभी शोर सुनकर जैक की आंख खुल गई। वो देखता है कि ग्रिजर्ड अजीब तरह से चिल्लाता हुआ अंदर आ रहा था, लेकिन फिर भी उसने कोई खास ध्यान नहीं दिया। चुपचाप जाकर वेरोनिक के साथ वापस सो गया। फिर जब अगली सुबह उठा तो देखा कि वेरोनिक बेड पर नहीं थी, सिर्फ उसका हेयर बैंड था। जैक ने पूरे घर को छान मारा पर वो मिली नहीं। एक रूम के अंदर उसे गन्स दिखाई दी और जब वेरोनिक वाले रूम में पहुंचा तो काफी अजीब चीजें मिली, जैसे कई सारे डॉल्स, मुखौटे और दरवाजे पर लटके नकली हाथ। इनके अलावा एक बैग के अंदर बेहोशी के इंजेक्शंस थे। उस बैग से हमें पता चलता है कि ग्रिजर्ड का फर्स्ट नेम ब्रूनो है, जो कि गन के ऊपर भी लिखा हुआ था और पेशे से वो कोई म्यूजिक कंपोजर नहीं बल्कि एक डॉक्टर है। तभी पियानो धूल खा रहा है। घर का हर एक कोना छानने के बाद आखिर में जैक मैरी के पेंटिंग रूम तक पहुंचा जो कि लॉक था और तभी ग्रिजर्ड भी उसके पास आ गया। वो बताता है कि वेरोनिक तो जा चुकी है। ये सुनकर जैक हैरान हो गया क्योंकि कल रात तो वेरोनिक इसके साथ इंग्लैंड जाने के लिए राजी हो गई थी, तो छोड़कर कैसे चली गई? उसी ने तो बोला था कि साथ रहेंगे तो सेफ रहेंगे, पर ग्रिजर्ड तो यही कह रहा था कि वो चली गई है और अब तू भी जा। जैक कहता है कि तुम तो मुझे छोड़ कर आने वाले थे ना, तो जवाब में वो कहता है कि प्लान अब बदल चुका है। जैक पूछता है कि फोन तो होगा ही तुम्हारे पास, तो ग्रिजर्ड कहता है कि कोई फोन नहीं है, अब जल्दी करो और यहाँ से निकलो। रात रात में उसका बर्ताव बदला हुआ देखकर जैक पूरी तरह परेशान हो चुका था। ऊपर से वो हाथ में हथौड़ा लिए घूम रहा था, इसलिए जैक के पास कोई चॉइस नहीं बची।
वेरोनिक का नाम चिल्लाते हुए वो नीचे भाग गया। तब ग्रिजर्ड उसे कहता है कि तुम ये क्या कर रहे हो, वेरोनिक तुम्हारे लिए नोट भी छोड़ कर गई है, चाहो तो खुद पढ़ लो। जैक ने पढ़ा तो उसमें गुड बाय ही लिखा हुआ था वेरोनिक के सिग्नेचर के साथ। बस फिर मजबूरन जैक को घर से निकलना पड़ा और निकलने के बाद उसे याद आया कि वेरोनिक ने उसे पहले भी एक नोट बनाकर दिया था उसकी फ्रेंच सुधारने के लिए। उस नोट के ऊपर भी वेरोनिक के साइन थे। जब उसने दोनों नोट्स के सिग्नेचर को मिलाया तो दोनों अलग निकले। बस तभी उसे शक हो गया कि ग्रिजर्ड ने कुछ किया है, लेकिन वो कुछ कर पाता उससे पहले ग्रिजर्ड ने उसे वो बेहोशी वाला इंजेक्शन लगाकर चित कर दिया। जब होश आया तो खुद को एक ट्रक में पड़ा पाया। डेल नाम का आदमी उसे अपने अड्डे पर लेकर पहुंचा है। उसे अंदर ले जाकर डेल बताता है कि मैं रोड पर मरे हुए जानवर उठाता हूँ, तू भी मुझे रोड पर पड़ा मिला इसलिए तुझे भी उठा लिया, लेकिन हम जानते हैं कि ये झूठ बोल रहा है, ये ग्रिजर्ड के लिए काम करता है। बल्कि ग्रिजर्ड ने वो मरा हुआ रैबिट इसी के लिए उठाया था क्योंकि ये रोड पर मरे हुए जानवरों को खाता है अपने डॉग के साथ शेयर करके। थोड़ा मीट पकाकर जैक को भी खिला रहा था, लेकिन उसने थूक दिया जो कि डेल को पसंद नहीं आया। बदले में कैंची उठाकर वो जैक के पैर की उंगलियां काटने लगा, जिससे जैक पूरा दहशत से भर चुका था और यही तो उसे चाहिए था। उंगलियां उसने नहीं काटी बल्कि रस्सियां काट दी। लेकिन इस बार जब उसने मीट खाने को बोला तो जैक फटाफट खाने लगा और डेल ने उसकी फोटो ले ली। इसके बाद टेप से हाथ पैर बांधकर उसे दोबारा ट्रक में डाल दिया। वो जैक को फिर से बेहोश कर रहा था, पर तभी उसके घर से धुआं निकलने लगा क्योंकि स्टोव को ऑन छोड़ आया। अब इतने में वो अंदर गया। जैक ने पास में पड़ी हुई कील उठाई, उससे टेप को फाड़ा और कुछ इस तरह फ्री होकर वहां से भाग निकला। फिर डेल भी अपने डॉग को साथ लेकर उसे ढूंढने निकल पड़ा। इतने में भागते भागते जैक ग्रिजर्ड के घर तक पहुंच चुका था क्योंकि इतना बड़ा घर दूर से ही दिख रहा था। वहां पहुंचकर वो देखता है कि दोनों पति पत्नी टाउन में जा रहे थे मैरी की दवाई लेने, और मैरी अब भी यही बोल रही थी कि तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए और कब तक करोगे। उनके जाने के बाद जैक बैक डोर से घर में गया और सीधा उसी पेंटिंग वाले रूम में पहुंचा जिसके अंदर कुछ भी नहीं मिला। अब उसे लग रहा था कि वेरोनिक मारी गई है, लेकिन तभी एक रूम के अंदर से कुछ आवाज आने लगी। जैक अंदर गया तो वहां पे उसे वेरोनिक मिल गई। जैक ने जल्दी से उसे फ्री किया, लेकिन इतने में पति पत्नी वापस आ चुके थे। जब तक वो दोनों घर में आते जैक ने शॉटगन उठा ली और वेरोनिक ने हथौड़ा। फिर जैसे ही वो दोनों अंदर आए ये दोनों सीधा छुप गए। उनके ऊपर जाते ही ये दोनों बाहर निकले और दूसरी कार लेकर वहां से निकलने लगे। इतने में उन दोनों ने भी इन्हें देख लिया था तो वो भी अपनी कार लेकर इनके पीछे लग गए। थोड़ी दूर तक ये चेस चला, फिर जल्दबाजी के चक्कर में जैक और वेरोनिक की कार पलट गई। जैक को थोड़ी ज्यादा चोट आई थी पर वेरोनिक उसे साथ लेकर मैदान में भाग गई। पर वो कार लेकर अब भी इनका पीछा कर रहे थे, लेकिन ये उनके हाथ नहीं आए। इनके पास गन थी जिससे वेरोनिक उन्हें डरा रही थी, लेकिन जैक अब खेलने के मूड में नहीं था। उसने गन छीन कर सीधा गोली चला दी जो किसी को लगी नहीं, लेकिन इससे दोनों को भागने का मौका मिल गया। भागते हुए दोनों एक बाण में जाकर छुप गए जहां पर उनकी मुलाकात हो गई डेल से। इस बार वेरोनिक ने भी गोली चला दी, लेकिन गन में गोली थी नहीं। तब गन को जैक के पास फेंक कर उसने एक इलेक्ट्रिक सॉ उठा ली तो डेल ने उसका प्लग निकाल दिया। इतने में जैक गन को रीलोड कर चुका था।
इस बार उसने गन तानी तो डेल अपने बचाव के लिए पीछे हटने लगा और बस इसी चक्कर में वो एक फार्म टूल के ऊपर जा गिरा जो उसके शोल्डर के आर पार हो गया। अब वो चाहकर भी उठ नहीं सकता। जैक भी बेहोश हो चुका था तो उसे कवर करके वेरोनिक ऊपर आ गई और डेल के चाकू से उसने उल्टा डेल को ही मार डाला। बस तभी वो दोनों भी वहां पर आ गए और उन्हें वेरोनिक दिखाई दी बच्ची के रूप में, जिसका मतलब है कि वेरोनिक इनकी बेटी है और असली सीरियल किलर भी। आपको याद होगा वेरोनिक ने बताया था कि बचपन में इसके भाई को ट्रैक्टर ने कुचल दिया था। असल में इसी ने अपने भाई को ट्रैक्टर के सामने धक्का दिया था क्योंकि ये बचपन से साइको है। ये लोगों को मार देती है, फिर बोलती है कि मैंने तो कुछ भी नहीं किया, ये तो बस एक्सीडेंट था, जैसे अब बोल रही है डेल को मारने के बाद। तो बचपन से ही ग्रिजर्ड इसकी गलतियों पर पर्दा डालता आ रहा है। ये बार बार घर से भाग जाती है, फिर रोड पर जाकर किसी को फंसाती है और कुछ ही दिनों में उसे मारकर आगे बढ़ जाती है। हर बार ग्रिजर्ड इसे ढूंढने जाता है, पकड़ के वापस लाता है, लेकिन कैसे ना कैसे ये दोबारा भाग जाती है और जिन भी लोगों को ये मारती है ग्रिजर्ड उनके टुकड़े करके दफना देता है ताकि पुलिस इसे ना पकड़ पाए। इसने बोला था ना, मेरे डैड ने मुझे आज तक नहीं मारा, मार देता तो शायद कुछ बात बन जाती। डैड ने इसे सर पे चढ़ा रखा है क्योंकि वो इसके अपराधों को छुपाना भी अपना फर्ज मानता है, जबकि माँ पूरी तरह तंग आ चुकी है। वो इसलिए डैड से झगड़ती रहती है कि और कब तक ये सब करोगे, कब तक इसे बचाओगे, जितनी बार बचाओगे उतने ज्यादा लोग मरते जाएंगे, ये उसकी चिंता है। तो अब आप समझे होंगे कि स्टार्टिंग में जब कार वाला लड़का इससे लड़ रहा था तो वो इसी वजह से था कि ये उसका भी सफाया करने वाली थी। वो तो बचकर निकल गया था क्योंकि फिर जैक सामने आ गया था और तब से ग्रिजर्ड भी सिर्फ जैक को बचाने की कोशिश कर रहा है। घर में रुक जाओ, सेफ रहोगे, क्योंकि अगर रोड पे रहते तो वेरोनिक उसे निपटा देती। बात रही डेल की, तो उसे बस जैक को डराने का काम दिया गया था ताकि जैक दोबारा इस एरिया में ना आए। जैक को नुकसान पहुंचाने का कोई इरादा नहीं था, वरना कब का पहुंचा देते। अब समझे कि वेरोनिक गोली क्यों नहीं चला रही थी, क्योंकि गोली इसके बाप को लग जाती, फिर सफाई कौन करता। पर जब डेल सामने था तो वेरोनिक ने एक बार भी नहीं सोचा। यह खतरनाक ट्विस्ट। अब डैड ने डेल की बॉडी कार में रखी, फिर बेटी को भी कार में बैठाया और दोनों उसे समझाने लगे कि ये सब करना बंद कर दे। माँ का तो साफ कहना था कि ये आखिरी बार है, इसके बाद हम कुछ भी कवर नहीं करेंगे। जबकि बेटी बोल रही थी कि मैंने तो कुछ भी नहीं किया और डैड पूरा कॉन्फिडेंस दे रहा था कि कोई बात नहीं, मैं हूं ना सफाई करने के लिए। बस अब वो घर के लिए निकल ही रहे थे कि तभी सामने से जैक आ गया हाथ में गन लेकर, क्योंकि उसे तो अब भी सच पता ही नहीं चला। उसके लिए तो पति पत्नी विलन है जो वेरोनिक को जबरदस्ती अपने साथ ले जा रहे हैं और वेरोनिक तो उन्हें जानती भी नहीं, वो तो जैक को जानती है ना। जैक के आते ही वो उसकी साइड हो गई, माँ बाप का फिर से कट गया। वो भी सोच रहे थे कि अभी तो ये सॉरी बोल रही थी, अब फिर से चालू हो गई। वो दोनों जैक को कुछ बता पाते उससे पहले वेरोनिक ने गन से मारकर अपनी माँ को बेहोश कर दिया और डैड के हाथ बांधकर उसके मुंह पर भी टेप लगा दी। फिर कार लेकर दोनों निकल गए, लेकिन चाकू अब भी वेरोनिक के पास पड़ा है। तो अगर आपको लग रहा हो कि अब तो इसे सच्चा प्यार मिल गया, इसे तो ये नहीं मारेगी, तो बिल्कुल गलत लग रहा है। हर बार की यही कहानी है। जल्दी ये इसे भी मारकर रोड पर फेंक देगी और फिर किसी और को पकड़ेगी। फिर जब इसका मन भर जाएगा तो वापस घर पहुंच जाएगी और फिर जब दोबारा मन करेगा तो फिर से भाग जाएगी। यही बात इसका बाप बता रहा था, पर वही कौन सा सुधरा है, वो भी हाथ खोलकर इसका welcome करेगा। इस चक्कर में एक दिन माँ पागल हो जाएगी। खैर इसी के साथ ही मूवी एंड होती है।
और ट्विस्ट तो हम जान गए, जिससे मूवी में भी जान आ गई, लेकिन एकदम अनप्रिडिक्टेबल ट्विस्ट था ऐसा भी मैं नहीं कह सकता, क्योंकि स्टार्टिंग से हमें सबके ऊपर शक था। वो भी मूवी नहीं करवाया, चाहे वेरोनिक हो, जैक हो, ग्रिजर्ड हो या मैरी हो, लेकिन फिर भी ये ट्विस्ट काफी खास है। इससे मूवी पूरी तरह बदल चुकी है। ट्विस्ट तो आपने और भी मूवीज में देखे होंगे, थोड़ी देर के लिए हमें हैरान कर देते हैं, बस ऐसा ही होता है, वो इसमें भी हुआ। लेकिन उस ट्विस्ट की खास बात यह है कि अब जब आप दोबारा इस मूवी को देखोगे तो एक नए एंगल से देखोगे। दोबारा देखने पर भी ये आपको फ्रेश लगेगी, क्योंकि इस बार आप जैक और वेरोनिक के लिए नहीं डरोगे, बल्कि माँ बाप की चिंता समझोगे। इस बार नया नजरिया होगा। जो थ्रिल पहले फील किया अब वो नहीं होगा, बल्कि अब अलग लाइंस और अलग सीन पे अलग थ्रिल फील होगा सेम मूवी में। और साथ ही साथ आपको कई सवालों के जवाब भी मिलते जाएंगे, जैसे वेरोनिक ग्रिजर्ड की कार में क्यों नहीं बैठ रही थी और ग्रिजर्ड ने कार क्यों रोकी थी। वो वेरोनिक को ही ढूंढता फिर रहा था। ग्रिजर्ड ने वेरोनिक से पूछा था कि तुम्हारे पेरेंट्स कहाँ पर हैं। मैरी जैक के गले इसलिए लगी थी क्योंकि उसमें वो अपना बेटा देख रही थी। वो रूम भी उसके बेटे का ही था जिसमें जैक रुका था, जिसकी फोटो उठाकर वो साथ ले गई थी। और बेटे की मौत के ट्रॉमा के चलते ही वो दवाइयां खा रही थी। उसी ट्रॉमा के चलते ही वो उंगली पर खून देखकर सुन्न हो गई थी। ग्रिजर्ड और मैरी के बीच झगड़ा इसीलिए चल रहा था क्योंकि ग्रिजर्ड वेरोनिक की हरकतों को कवर अप करने से बाज नहीं आ रहा था। ग्रिजर्ड लगातार अपनी बेटी को बचाने में लगा हुआ था, चाहे वो कुछ भी करे, जबकि मैरी को पता था ये गलत है। इसके अलावा और भी कई सारे जवाब आपको मिलेंगे और एक नई टेंशन पैदा होगी। एक बार ट्राई करके देखो, फिर आके कमेंट जरूर करना कैसे सेम मूवी दो बार देखने पे दो अलग वाइब्स देती है। खैर अब बात करते हैं इंटरेस्टिंग Facts के बारे में। भले ही मूवी फ्रांस में बेस्ड है, फिर भी ज्यादातर मूवी शूट हुई है इंग्लैंड में। 20 दिन इंग्लैंड में शूट हुई और 5 दिन फ्रांस में। ग्रिजर्ड का जो घर था वो भी इंग्लैंड का सेंट क्लेयर है, सेवनटीन सेंचुरी का घर। इस कहानी का आइडिया डायरेक्टर एबनर पेस्टल को 2001 की गर्मियों में आया था, जब वो फ्रांस में ट्रैवल कर रहे थे। उन्हें क्रीपी मेंशन में रुकना पड़ा था, बस वहीं से उन्होंने कहानी सोच ली। लेकिन कहानी पर काम करना शुरू किया 7 साल बाद 2008 में, जो 2011 में जाकर कंप्लीट हुई। फिर इसके बाद भी 3 साल और लगे इसकी शूटिंग स्टार्ट होने में, यानी एक विचार जो उनके दिमाग में आया था उसे साकार होने में 13 साल लगे। इस बीच वो बस दिमाग में ही पलता रहा। फिल्म के म्यूजिक का स्टाइल भी एबनर ने शूटिंग स्टार्ट होने से 2 साल पहले डेवलप कर लिया था और रिकॉर्ड किया था शूटिंग खत्म होने के कई महीनों बाद 2015 में। 12 जुलाई 2016 को जब ये नेटफ्लिक्स पर रिलीज हुई थी तो सीधा नंबर 1 स्पॉट पे चली गई थी और लगातार 3 दिनों तक नंबर 1 रही। फिर 15 जुलाई को स्ट्रेंजर थिंग्स रिलीज हो गया जो इसे नंबर 2 पर ले आया। पहले जैक का रोल करने वाले थे फ्रेडी हाईमोर, लेकिन वो बेट्स मोटेल की शूटिंग में बिजी थे, इसलिए उन्हें रिप्लेस कर दिया एंड्रू सिम्पसन ने। ऐसी पहले वेरोनिक का रोल करने वाली थी एना गेराडोट। ग्रिजर्ड का रोल स्पेसिफिकली फ्रेडरिक पेरेट को दिमाग में रखकर लिखा गया था। तो ये थे कुछ अनसुने Facts. I hope आपको पसंद आए।
Video पसंद आई तो लाइक ज़रूर करना और अगर आप मूवी नहीं देख सकते तो एक बार वीडियो को ही दोबारा देख लो और फिर मुझे बताओ कि कैसा लगा, नया नजरिया मिला या नहीं। बाकी ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर लो ताकि नोटिफिकेशन भी नया नया शिकार ढूंढ सके। और ज़्यादा कनेक्टेड रहने के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो, वहाँ आपको बहुत कुछ जानने के लिए मिल जाएगा और साथ ही बाकी जगहों पर भी जिनके लिंक्स आपको मिल जाएंगे नीचे। मैं आपसे मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए सबको बाय।